मिलॉर्ड, आज हमारे साथ अदालत में मौजूद हैं लेखिका कम सोशल एक्टिविस्ट। नमस्कार। देखिए, आप पर ये आरोप है कि आप महिला सम्मेलनों में भी अपने बॉडीगार्ड्स को हमेशा अपने साथ लेकर जाती हैं। क्या आप वहां पर अपने आप को असुरक्षित महसूस करती हैं?
जी नहीं। हाँ, मुझे बॉडीगार्ड्स की जरूरत तब पड़ती है जब मैं खुद का लिखा हुआ लेख श्रोताओं को पढ़ के सुनाती हूँ। उसके बाद मिस्टर एडवोकेट।
देखिए, आप पर अगला आरोप यह है कि आप उन लड़कों पर कोई एक्शन नहीं उठाती जो आते जाते गली मोहल्लों में लड़कियों को छेड़ते हैं। क्यों?
ऐसे लड़के हैं कहाँ, मुझे भी तो बताओ। मैं तो इन्हीं गलियों से रोज जाती हूँ, मुझे तो आज तक नहीं छेड़ा।
देखिए, मैं लड़कियों की बात कर रहा हूं। खैर, आप पर अगला आरोप यह है कि आप गरीब कन्याओं की शादी करवाने के लिए तो हमेशा आगे रहती हैं, लेकिन जहां उनके तलाक की बारी आती है आप अपने कदम पीछे हटा लेती हैं। क्यों?
मिस्टर एडवोकेट, मेरा काम है पुरुषों को सजा दिलाना, ना कि उन्हें मुक्ति दिलाना। है बदतमीज पुरुष।
मिलॉर्ड, आज हमारे इस कटघरे में मौजूद हैं नेता रामलाल जी, जो बेचारे इलेक्शन हारने की वजह से पागल हो गए।
पा, पागल नहीं हूँ, पागल नहीं हूँ मैं। मेरा मेरा खाली एक स्क्रू ढीला है।
देखा मिलॉर्ड, मैं इस पागल पर कैसे इल्जाम लगा सकता हूं? ये देखिए, ये कैसे अपने माथे पर लिपस्टिक लगा रहे हैं। रामलाल जी, ये क्या कर रहे हैं आप?
डॉक्टर साहब, आपके सवाल का जवाब देना है ना?
हाँ तो?
तो मैं माइंड मेकअप ना करूं। पागल पागल।
मिलॉर्ड, मिलॉर्ड, ये पागल है और मैं ये केस नहीं लड़ सकता।
डॉक्टर साहब, शोर मत मचाओ, नहीं तो मेरी पॉकेट में स्लीपिंग पिल सो रही है, वो जाग जाएगी तो मैं पार्लियामेंट में सोऊंगा कैसे डॉक्टर साहब?
मैं डॉक्टर नहीं हूं।
सॉरी सॉरी, मुझे आपका आपका ड्रेस ड्रेस देख के समझ जाना चाहिए था कि आप आप बस कंडक्टर हो। कंडक्टर छुट्टा पैसा।
देखिए, आप पर अगला आरोप यह है कि आप अपने पार्टी वर्कर्स को जब भी एसएमएस भेजते हैं तो एक ही एसएमएस दो बार भेजते हैं, एक बार क्यों नहीं भेजते?
हम्म, वो वो इसलिए कि अगर वो एक एसएमएस आगे फॉरवर्ड कर दें तो एक एसएमएस तो उनके पास रहे।
देवी और सज्जनों, एबीसी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे स्टूडियो में जो कंटेस्टेंट आने वाले हैं ये दरअसल कॉपी कैट है, क्योंकि मैं जो कुछ करता हूं ये उसकी कॉपी जरूर करते हैं। Please welcome king Khan.
हे, नमस्कार। हे, हे, वेलकम देवियों और सज्जनों वेलकम.
देखा आपने, कॉपी शुरू। बहुत बहुत स्वागत है आपका। बैठिए बैठिए, तशरीफ़। सो मिस्टर किंग खान, आपके लिए पहला सवाल ये रहा। पेंसिल ने रबड़ से क्या कहा? ए, हाय रब्बा हाय रब्बा। बी, बेदर्दी रब रब। सी, रब मुझे माफ़ करे, मेरा इंसाफ करे। डी, यारा रब से बढ़कर है तू।
अरे इसमें तो कोई भी सही जवाब नहीं है, नो ऑप्शन एट ऑल। सही जवाब है रब ने बना दी जोड़ी।
सही जवाब। वाह भाई, मुबारक हो। अगला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर मिस्टर खान आपके लिए ये रहा।
आओ।
अगर आपकी आने वाली फ़िल्म रा वन फ्लॉप हो गई, नहीं नहीं, ये सिर्फ़ सवाल है, मेरी तो शुभकामनाएँ आपके साथ हैं, तो फिर आप क्या करेंगे?
अरे भाई क्यों? ओके
ए, करण जौहर का गला दबाएँगे क्योंकि उसने फ़िल्म डायरेक्ट नहीं की।
जी।
बी, आमिर खान की पप्पी लेंगे ताकि वो हिट फ़िल्म का फार्मूला आपको दे सके। सी, अपने गम भुलाने के लिए आप रेड चिली खाएँगे। या फिर डी, अमित जी यानी मेरी कोई पुरानी फ़िल्म उठा के फिर से उसका रीमेक करेंगे।
None of the above, none of the above. अगर मेरी फ़िल्म रावण फ्लॉप हो गई तो मैं लोगों की शादियों में जाकर नाचूँगा, अरे ताकि मेरा पैसा रिकवर हो सके। समझा करें, समझा करें।
सही जवाब।
है
और मिस्टर खान, आपके लिए अगला सवाल ये रहा।
जी।
क्या आप अवार्ड्स खरीदने में विश्वास रखते? ए हाँ, बी बिल्कुल, सी क्यों नहीं, डी यकीनन।
अरे भाई नहीं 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 नहीं, I am the best, I am the best. अब मुझे अवार्ड्स खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। और और मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ।
देवियों सज्जनों, एबीसी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के हमारे जो कंटेस्टेंट हैं ये एक एमपी हैं, यानी कि मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट। तो स्वागत कीजिए नेताजी का।
नमस्कार नमस्कार।
नेताजी आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप कुर्सी में बैठिए।
कुर्सी कुर्सी, अरे कुर्सी।
कुर्सी सुनते ही पागल हो गए। खैर मैं भी बैठ जाता हूं। हाँ, लेट्स प्ले एबीसी। एमपी का फुल फॉर्म क्या है? Options are A member of parliament, B money person, C money problem या डी मिस्टर प्रॉब्लम।
हम एमपी हैं, ठीक है, और एमपी जो हमेशा पैसों में खेलते रहते हैं, तो इसका जवाब है बी मनी पर्सन।
गलत जवाब। आप जा सकते हैं प्लीज।
नहीं नहीं, मैं आपसे वादा करता हूं कि इसकी पूरी जांच पड़ताल होगी, ठीक है? तब तक आप कोई डिसीजन मत लीजिए। आप आप, आप अगला सवाल पूछिए।
भाई भाई ये तो एक जबरदस्ती है।
हाँ है।
तो आप भी ये वादा कीजिए कि अगर मैंने अगला सवाल पूछा और उसका जवाब आपने गलत दिया तो आप यूं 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 तुरंत कुर्सी छोड़ देंगे। हाय
देखते हैं, पूछिए।
हाँ, पिछले दिनों एमपीज यानी सांसदों की मंथली इनकम कितनी बढ़ी है? Options are A hundred percent, B two hundred percent, C three hundred percent, D कुछ भी नहीं।
इसका जवाब तो यही है, डी, कुछ भी नहीं बढ़ी।
ओ नेताजी, गलत जवाब। इसका सही जवाब है ये सांसदों की मंथली इनकम अठारह हजार से बढ़ा के पचास हजार कर दी गई।
अजी आप क्या बात कर रहे हैं, अब सैलरी भी कोई इनकम है? सैलरी तो सिर्फ दिखाने के लिए होती है, असली इनकम तो साइड इनकम होती है। अब वो तो बड़ी नहीं ना।
सही जवाब, सही जवाब। Computer ji, you are wrong. और अब बढ़ते हैं आपसे डरते हुए अगले सवाल की तरफ। एक एमपी क्या काम करता है? Options are A bill pass करता है, बी मनी पास करता है, सी लोगों के प्रॉब्लम पास करता है, या डी कंट्री इंटरेस्ट के आइडियाज पास करता है।
इसका जवाब है ई, वो टाइम पास करता है।
नेताजी, गलत जवाब। अब आपको ये कुर्सी छोड़नी पड़ेगी क्योंकि आपने वादा किया था कि कुर्सी छोड़ देंगे।
हम कुर्सी नहीं छोड़ने वाले हैं, समझे?
अरे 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 नेताजी, कुर्सी तो छोड़ जाइए।
अरे
Hey, wait and watch. हुड हुड दबंग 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 हुड हुड।
साहब साहब, ये देखिए, मंगू आज सेवानंद के घर चोरी करता हुआ पकड़ा गया है।
अरे मंगू, अरे मैं तेरा क्या करूं? अरे कम से कम उनको तो छोड़ देता, बेचारे बूढ़े बुजुर्ग आदमी हैं।
हम्म, देखो, सीखो, हमारे साहब कितने उसूल के पक्के हैं, बूढ़ों को तो छोड़ ही देते हैं।
ए जू तो छटप। ए मंगू, तू बता क्या चुराने गया था?
साहब, मैं सेवानंद के घर कूदा था, उनके आने वाली फिल्म चार शीट के प्रिंट चुराने।
अबे अबे तू का पायरेसी करने वाला है, हैं? फिल्म के रिलीज होने से पहले फिल्म की नकली डीवीडी बना के, हैं?
हम्म, और वो भी हमारे साहब को बिना बताए। चल जल्दी से डीवीडी ढीली कर।
ये जू तो छटप जुअर माउथ वंस अगेन। या मंगू, तू बता माजरा क्या है?
साहब, सेवानंद साहब की जो पिछली फिल्म आई थी उसे दिखाने के लिए मेरे दादाजी जबरदस्ती दादी को, नानी को, मौसी को, बुआ को, सबको लेके सिनेमा हॉल गए। फिल्म आधी में नहीं देख पाए थे कि हमारा आधा खानदान पागल हो गया। अब सेवानंद की नई फिल्म आ रही है, मैंने सोचा उसका प्रिंट ही चुरा लो, ना रहेगा प्रिंट, ना फिल्म थिएटर में जाएगी, ना हमारे दादा जबरदस्ती सबको लेके सिनेमा हॉल में जाएंगे और ना हमारा आधा खानदान पूरा पागल होगा।
हैं? अगर मैं ये टोपी बेचूं तो आज रात का इंतजाम तो हो ही जाएगा।
साहब, साहब, ये देखिए, मंगू आज धर्मेंद्र के घर के अंदर चोरी करता हुआ पकड़ा गया है।
अरे का रे मंगू, अरे कम से कम उनको तो छोड़ दे।
जब वो अपनी फ़िल्मों से हम लोगों को नहीं छोड़ते तो हम लोग क्यों छोड़ते?
अरे फिर भी यार तू अपना स्टैंडर्ड इतना तो नहीं गिरा सकता।
अरे साहब, स्टैंडर्ड तो तब गिरेगा जब मंगू आपके घर चोरी करेगा।
ये जू तो छट अप। ये मंगू तू बता, तुझे कहाँ मिला उनके घर से?
हैंड पंप हैंड पंप
हैं? अरे लेकिन सनी, बॉबी, धर्मपाजी कहाँ थे?
भाई वो तीनों मिलकर उसको उखाड़ने की कोशिश कर रहे थे, उखड़ नहीं रहा था, असली था ना।
फिर?
फिर मैंने उखाड़ दिया।
अभी देखिए, आज तक तो आपने कछु नहीं उखाड़ा और मंगू ने सीधे हर पंप ही उखाड़ दिया।
ये जू तो छट अप your mouth, वरना हम तुमको ही यहीं गाड़ देंगे। ये मंगू तू बता फिर क्या हुआ?
धर्म पाजी खुश हो गए, मुझसे बोले हम में से जो पसंद है उसे ले जाओ।
हैं? फिर?
हैंड पंप ले आया।
हैं? मिलॉर्ड, आज हमारे इस कटघरे में मौजूद हैं गफ्फूर भाई, जो अब एक नेता भी हैं। अब
क्या आंटी, ये अंकल, ये बिना गैस का लाइटर, ये खजूर।
एक्सक्यूज मी, ये क्या हो रहा है?
अरे ये अपन लोग का स्टाइल है क्या?
अरे स्टाइल बंद कीजिए। आप पर पहला आरोप यह है कि आप टैक्स वसूली विभाग चाहते हैं, ऐसा क्यों?
अरे अपन का काम ही वसूली का है क्या?
मतलब?
अरे ये गवर्नमेंट है ना, साल में एक टाइम टैक्स वसूल करती है, लेकिन अपन लोग हर हफ़्ते हफ़्ता वसूल करते हैं क्या?
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आप महेश भट्ट की रीमेक फ़िल्म सड़क में पैसा लगाना चाहते हैं, तो पब्लिक के पैसे का ऐसा दुरुपयोग क्यों?
भाई अपन पब्लिक से अच्छी सड़क का वादा किए ला था, तो भी गवर्नमेंट से अच्छी सड़क महेश भट्ट बना रहे है, तो पैसा अच्छी जगह लगाया कि नहीं? हाँ
देखिए, आप मुझे एक बात बताइए, आप इतने बड़े डॉन हैं, आपको कोई दादा बोलता है, कोई आपको भाई बोलता है, लेकिन कोई भी लड़की आपसे शादी नहीं करना चाहती, ऐसा क्यों?
अरे भाई ये दादा भाई है ना, यही मेरी ज़िंदगी में आड़े आ रहे ले। अरे कोई छोकरी आती ना भाई, मेरे को दादा बोल के पैर को हाथ लगा के जाती है। कोई छोकरी आती ना भाई, अपन को भाई बोल के कलाई में राखी बाँध के जाती है। मैं किसी के भी दादा भाई को देखता हूँ ना, मेरी खोपड़ी हिल जाती भाई। इसके लिए मैंने आज ना अपने दादा को सुबह सुबह धोए लाया। क्या करेगा भाई?
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में पेश हुए हैं एक ऐसे शख्स जिनकी वजह से स्टूडेंट्स भूखे नहीं मर सकते। जी हाँ, कम से कम भूख से तो बिल्कुल नहीं मर सकते, और वो हैं गवर्नमेंट हॉस्टल के फूड इंचार्ज फहीम।
बिरयानी जी।
सलाम वालेकुम।
जी। आप पर सबसे पहला आरोप यह है कि आप खाने में इस्तेमाल होने वाले बर्तनों को गंदे पानी से ही साफ करके काम चलाते हैं।
मजबूरी है ना भाई, साफ पानी से धोते तो खाना कभी बनाते भाई।
हैं?
हमारे कॉलेज में पानी सिर्फ एक घंटा आता, हम तो बर्तना तभी धोते जब हमारे पास टाइम भी होता, पानी भी होता।
देखिए, आप पर अगला आरोप यह है कि आप पैसे बचाने के लिए स्टूडेंट्स को गली सड़ी सब्जियां खिलाते हैं जिनसे उनका स्वास्थ्य खराब होता है।
कसम चार मीनारा की, उनका खुद का चॉइस है ना भाई।
हैं?
मैं उनके सामने दो चॉइस देता, खाना खाना कि खाना नक्को खाना। वो पहला चॉइस पसंद करते तो फिर क्या करना भाई।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आप अपना टेंडर पास करवाने के लिए अफसरों को रोज खाना खिलाते हैं।
ये अप्सरा लोगों को मैं एक साथ पूरा पैसा खिला देता भाई। अगर खाना खिलाते तो पूरी जिंदगी टेंडर नक्को पास होता भाई। क्या हंगामा है।
नमस्कार देवी और सज्जनों, आइए हम और आप मिलकर खेलते हैं एबीसी यानी कि अब बकवास चालू। आज जो हमारे सामने कंटेस्टेंट हैं ये क्रिकेट की दुनिया के एक महान खिलाड़ी हैं। तो स्वागत कीजिए युवराज किंग का।
ए छक्का, ए चौका। <laughs>
ये बॉल तो है नहीं, आप कहां बैटिंग कर रहे हैं?
इसलिए तो मार रहा हूं। <laughs>
फुल फॉर्म में चल रहे हैं आप।
हाँ।
बैठिए बैठिए।
<laughs>
हाँ युवराज, आपके लिए पहला सवाल ये रहा। वर्ल्ड कप में क्रिकेटर किस कप के लिए कॉम्पीट करते हैं? ए वर्ल्ड कप के लिए, बी एशिया कप के लिए, सी कॉमनवेल्थ गेम के लिए, या D none of the above. अरे भाई, वर्ल्ड कप की बात हो रही है, बहुत आसान है।
Sir none of the above sir.
मतलब?
सर किसी से कहिएगा मत।
नहीं।
कह देखिए औरों का तो पता नहीं, हम तो लड़कियों के लिए खेलते हैं सर।
अरे सही जवाब, सही जवाब, बहुत खूब।
<laughs> सही है,
और इसी के साथ अगला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। बैटिंग करते वक्त सबसे ज्यादा रन आउट होने का रिकॉर्ड किस प्लेयर का है? A Inzamam ul Haq, B Inzamam ul Haq, C Inzamam ul Haq या D none of the above.
Inzamam ul Haq.
ओ ओ युवराज, गलत जवाब।
हाँ?
इसका सही जवाब है D none of the above. सही जवाब है युवराज किंग, क्योंकि सारी दुनिया जानती है कि क्लब्स और पब्स के बाउंसर्स ने सबसे ज्यादा बार आपको रन आउट किया है, धक्के देकर बाहर निकाला है।
कैसे सर?
बहुत बहुत शुक्रिया युवराज, आप हमारे शो में आए, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार देवी और सज्जनों, आइए हम और आप मिलकर खेलते हैं एबीसी। आज के हमारे जो पहले कंटेस्टेंट हैं, इनका वजन ढाई किलो का है।
हाय, वो तो मेरे बाएँ हाथ का वज़न है।
अरे तो आपने पूरा वजन आज तक बताया कहाँ? दर्शक भी सिर्फ ढाई किलो के बारे में जानते हैं। तो खैर जो भी है, आप ढाई किलो का हाथ लेके आइए और तशरीफ रखिए।
ओ यारा ओ यारा यारा ओ यारा ओ यारा यारा।
अब मैं सुनिए सुनिए फनी फनी भाई साहब, यहाँ खड्डे हो जाएँगे, बेहतर है कि बैठ जाए। आइए
ओए!
आराम से भाई साहब, आराम से। सो कंप्यूटर जी, पहला सवाल फनी देओल को पेश किया जाए।
ओए!
आराम से भाई साहब, सवाल आया है उसमें घबराने की कोई बात नहीं। कोई अगर आपसे ये कहे कि आप उसका क्या उखाड़ लेंगे, तो आप क्या उखाड़ेंगे? ए हैंडपंप, बी खोपड़ी, सी हाथ या डी बाल।
ए हैंडपंप ओए हैंडपंप उखाड़ लेंगे। क्या ना हैंडपंप उखाड़ेंगे तो पानी पीने को नहीं मिलेगा। जब पानी पीने को नहीं मिलेगा तो आदमी ऐसे ही मर जाएगा। तो फिर जब ऐसे ही मर सकता है तो किसी और चीज़ की उखाड़ने की क्या ज़रूरत है? और समझे कि नहीं समझे?
सही जवाब, सही जवाब।
और सही है?
अगला प्रश्न ये रहा, आपकी फेवरेट हॉबी क्या है? ऑप्शंस आर ए पापा पापा करना, बी नाचना गाना, सी मैडम मैडम कहना, या डी ओए ओए कह के जोर से चिल्लाना।
और इसका जवाब है डी, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना, क्योंकि यही मेरी हॉबी है और इसी हॉबी की वजह से मैं पूरी बॉलीवुड की लॉबी में हिट हूँ हिट हूँ हिट हूँ।
ओ फनी देओल जी, अफसोस, गलत जवाब। आपका सही जवाब है नाचना गाना, क्योंकि सबको मालूम है कि आप नाच नाच के डांस फ्लोर को भी हिला देते हैं। हाँ।
ओए!
अरे अरे ये ये किसके साथ है भाई?
ओए! ओए! कहाँ चले गए?
आइए भाई साहब, ओ बहन जी, ओ भाई साहब, वसीयत करवा लीजिए, एफिडेविट बनवा लीजिए, पावर ऑफ अटर्नी बनवा लीजिए, सास बहू का झगड़ा, प्रॉपर्टी का लफड़ा, तुम्हारी शादी हो गई तो फिर तलाक करवा लो।
अ, सर इंटरव्यू शुरू करें?
तो क्या शुरू हो गया क्या? तो शुरू कर दो।
हाँ हाँ हाँ। जैसा कि आप जान गए होंगे कि हमारे साथ एक लॉयर हैं, तो आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
हेलो हेलो हेलो।
सर आप कहते हैं कि बहुत सारे केसेस लड़ते वक्त आपकी जज साहब से लंबी बहस हो जाती है, वो क्यों?
जज लोग ना रुपए देखते एकदम बदल जाते हैं। मैं पर केस जज साहब को देता हूँ दस हजार रुपए, जैसे गड्डी रखता हूँ दस हजार की, कहने लगते हैं नहीं नहीं और बढ़ाओ भी, और बढ़ाओ, पंद्रह हजार दो, बीस हजार दो, बड़ी बहस हो जाती है। लेकिन ये बहस तो मेरी उनके बंगले में होती है, आपको किस तरह पता?
<laughs> आ, सर हमने सुना है कि आप दावा करते हैं कि आप बहुत ईमानदार हैं।
मैं तो हूँ ईमानदार।
अगर कोई मुजरिम जज साहब को देने के लिए जो मुझे पैसे देता है, पूरे के पूरे पैसे मैं जज साहब को पहुंचाता हूँ। मजाल है उसमें से मैं एक रुपए की भी हेरा फेरी करता हूँ। मैं तो ज़बरदस्त ईमानदार चल रही हूँ।
आ, सर किसी भी केस को जीतने के लिए सबसे अहम चीज़ क्या होती है?
सबसे अहम चीज़ होती है जी पक्ष का मज़बूत होना।
किस पक्ष का?
अरे बावली, आर्थिक पक्ष।
आर्थिक पक्ष कहाँ? आपकी नज़र में सबसे अच्छा लॉयर कौन है?
भाई जो अच्छा लायर होता है वही अच्छा लॉयर होता है।
दोस्तों आज हमारे साथ हैं हमारे देश के एक ऐसे जेलर जिनकी कैद से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
<laughs>
जेलर साहब हमें बताइए कि आपकी जेल में सुरक्षा का कैसा इंतज़ाम है?
ए क्लास है। हम कैदियों की सुरक्षा खास तौर से करते हैं ताकि कैदियों को कोई परेशानी न हो।
<laughs> सर आप कहते हैं कि आपके कैदियों को बाहर से ज़्यादा जानकारी उनको जेल में ही मिल जाती है। वो कैसे?
हमने हर कैदी के रूम में लैपटॉप, मोबाइल, टेलीविज़न, इंटरनेट की व्यवस्था की है और अगर कभी इंटरनेट फेल हो जाए तो वाईफाई भी है, एकदम हाई फाई है। <laughs>
सर आप कहते हैं कि आपकी जेल से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं है। वो कैसे?
कैदियों को भागने की आवश्यकता क्या है? कैदी मुझसे पूछ के बाहर जाते हैं और काम तमाम करके वापस लौट आते हैं। वो समय के बड़े पाबंद हैं। <laughs>
हमने ये भी सुना है कि आप बड़े कैदियों की बहुत अच्छे से सेवा करते हैं।
ये जितने बड़े बड़े अपराधी हैं, ये हमारे भविष्य के मंत्री हैं। आज दुनिया जानती है जितने मंत्री हमारे देश में हैं, इसमें से बहुत सारे पहले घोर अपराधी थे। अगर मैंने उनकी उस जमाने में सेवा ना की होती तो आज मैं मेवा कैसे खाता? मैं तो बर्बाद हो जाता। बम बम भोले।
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में पेश है एक ऐसे शख्स जो जिससे चाहे जुर्म कबूल करवा सकते हैं।
ओ सुन भाई चौधरी, तू गलत बात करने लग रहा है यार।
देखिए, आप शांत रहिए। और इनका नाम है कठोर सिंह। हाँ तो कठोर सिंह जी, आप पर पहला आरोप यह है कि आप शराब पीकर थाने में आते हैं, पुलिस स्टेशन में आते हैं, क्यों?
देख भाई, पुलिस स्टेशन में तो शराब पी ना सकूँ, मनाही है तो घर से पीनी पड़े, इसमें क्या गलत बात है यार?
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आप अपनी पावर का इस्तेमाल आम आदमी को डराने और धमकाने में करते हैं, ऐसा क्यों?
गलत बात कर रहा चौधरी, मैं तो अपनी पावर का इस्तेमाल सबके ऊपर समान रूप से करूँ, वो बात अलग है कि डरे आम आदमी है।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आप अपनी नौकरी बचाने के लिए बेगुनाह लोगों पर झूठे केस फ़ाइल करते हैं।
और सुन भाई चौधरी,
देखिए, मैं चौधरी नहीं हूँ, मैं वकील हूँ।
हाँ वकील साहब सुन भाई, मैं झूठे केस न बनाता,
केस तुम्हें बनाता एकदम सच्चा। वो बात अलग है, बाद में कोर्ट उसे झूठा साबित कर देती यार।
हैं?
मिलॉर्ड, आज हमारे साथ मौजूद है इस कटघरे में पुलिस विभाग के आईजी।
लो जी, आ गया जी।
ओ भाई साहब, मैंने आईएजी नहीं बोला, मैंने बोला है कि आईजी।
ओके जी।
हम्म, आप पर पहला आरोप यह है कि आपके पास बुलेट प्रूफ जैकेट्स होने के बावजूद भी आपके सिपाही शहीद हो जाते हैं, ऐसा क्यों?
इस बात का हमें दुख है, लेकिन हमने उसके लिए रास्ता भी निकाल लिया है।
अच्छा,
मैंने अपने हर जवानों को एक एक साल के लिए फिल्मी ट्रेनिंग अनिवार्य कर दी है।
उससे क्या होगा?
उससे हमारे जवान सीख जाएँगे कि छाती में दस दस गोली खाने के बाद भी कैसे जिंदा रहा जाता है।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आपने अपने जवानों को बंदूकों के बजाय लाठियाँ थमा दी हैं उनके हाथों में, ऐसा क्यों किया आपने?
मैं लाठी क्यों ना थमाऊं?
क्यों थमाएँगे?
मैंने इसलिए थमाया क्योंकि गांधी जी ने इसी लाठी को दिखाकर अंग्रेजों को भारत से खदेड़ा था। बस यही सोचकर मैंने अपने सभी सिपाहियों को एक एक लाठी दे दी। क्या गलत किया मैंने?
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आपने अपने जूनियर को सिर्फ लाठी चार्ज कहने पर सस्पेंड कर दिया, ऐसा क्यों किया आपने?
यह गलत इल्जाम है मिलॉर्ड, गलत इल्जाम है। वो बेवकूफ पढ़ा लिखा होकर अनपढ़ों जैसी बातें कर रहा था।
है?
भीड़ के सामने मेरे पास आया, मेरे कान में बोलता है, सर लाठी चार्ज, सर लाठी चार्ज। मैंने गुस्से में उसका गिरेबान पकड़ा, उसको खींचा। मैंने कहा, मैंने गाड़ियों की बैटरी चार्ज सुना है, मैंने मैंने मोबाइल की बैटरी चार्ज सुना है, लाठी कब से चार्ज होने लगी? बोल, लाठी कब से चार्ज होने लगी? बस इसी बात पर शर्मिंदा हो गया और खुद नौकरी छोड़ कर गया फिर नमस्कार देवी और सज्जनों, आइए एक बार फिर से खेलते हैं एबीसी, यानी कि अब बकवास चालू।
है?
आज हॉट सीट पे जो आने वाले हैं ये मॉडल कम एक्टर है, बेके पार्डन, मॉडल कम है और एक्टर बहुत कम है। Please welcome Arjun Rampal.
Hi, right now.
कब आए? आइए बैठे। आपके लिए पहला सवाल ये रहा, बॉलीवुड में हीरो बनने के लिए किस चीज की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है? ऑप्शंस आर ए अच्छी एक्टिंग, बी अच्छी डांसिंग, सी अच्छे एक्सप्रेशंस, या D none of the above.
I think none of the above, क्योंकि ना ही मैं अच्छी एक्टिंग करता हूँ, ना ही मैं अच्छी डांसिंग करता हूँ, ना ही मैं अच्छे एक्सप्रेशन देता हूँ, फिर भी मैं बॉलीवुड का हीरो हूँ।
बहुत खूब अर्जुन। अगला सवाल आपके लिए आ रहा है, आ रहा है और ये रहा। नेशनल अवार्ड किसको मिलता है?
या
A most deserving, B least deserving, C good looking या डी Worst looking.
The most deserving actor, yeah.
ओ ओ अर्जुन, गलत जवाब। भाई ये जवाब आपका सही होता अगर आपको नेशनल अवार्ड ना मिला। इसका सही जवाब है द लीस्ट डिजर्विंग.
Really?
इसलिए अब आप जा सकते हैं। देवियों सज्जनों, एबीसी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे सामने हॉट सीट पे जो सज्जन आने वाले हैं, ये डायरेक्ट फ्रॉम रामगढ़ ठाकुर बलदेव सिंह। स्वागत कीजिए ठाकुर साहब का। ठाकुर साहब।
चाय।
ओ आई एम सॉरी, आपको तो पहले ही काम जो है, सॉरी, प्लीज बी सीटेड। पहला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। उपेन पटेल के हिंदुस्तान में कितने फैंस हैं? ए दस हजार, बी पंद्रह हजार, सी पांच सौ, डी सिर्फ पांच।
इसका जवाब है डी, सिर्फ पाँच, क्योंकि उसके ड्राइंग रूम में दो लगे हैं और बेडरूम में तीन लटक रहे हैं।
ये कैसे? <laughs> ठाकुर साहब सही जवाब, मुबारक हो।
जय
सॉरी सॉरी। एनीवेज, अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आ रहा है और ये रहा। इन चारों हीरोइनों में से सबसे हॉट कौन सी है? A Lara Dutta, B Bipasha Basu, C Mallika Sherawat या फिर डी प्रियंका चोपड़ा।
जय, इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है।
मतलब?
आ, सही जवाब है ई, रामलाल।
अरे ठाकुर साहब क्या कह रहे हैं आप? देखिए आप शक्ल से ऐसे नहीं लगते।
अरे जय, क्या है ना कि मेरा पूरा काम करते करते रामलाल और रामलाल का दिमाग पूरी तरह से हॉट हो जाता है।
अरे सवाल ये कंट्रोल कीजिए। अगला सवाल ये रहा। गब्बर सिंह पूछते हैं कि कितने आदमी थे? ऑप्शंस हैं ए दो, बी तीन, सी चार या फिर डी छह।
जय, इसका जवाब है डी, छः।
गलत जवाब।
नहीं नहीं जय, इसका जवाब डी है, यानी छः, क्योंकि मुझे अभी तक याद है एक बार गब्बर ने कहा था कि ठाकुर ने छक्कों की फौज बनाई है।
ये ये, ये कैसे? <laughs> सही जवाब ठाकुर साहब, मुबारक हो।
जय
ओ मुझे याद है गब्बर ने आपके पहले ही।
जय, मेरे को नहीं खेलना तुम्हारा एबीसी, मैं जा रहा हूँ।
अरे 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 ठाकुर साहब, ठाकुर साहब देखिए, अरे मैं,
आज रामलाल, डार्लिंग रामलाल।
अरे ठाकुर साहब।
दोस्तों आज हमारे साथ हैं हमारे देश के फेमस क्रिकेटर मिस्टर फ्री जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। Welcome to our show sir.
आ, सर पिछली बार विकेट लेने के बाद आपने पाँच मिनट तक ग्राउंड में डांस किया। इसकी कोई खास वजह?
एक तो मुझे विकेट लेने की खुशी थी और आपको तो पता है कि ऐसी खुशी मुझे साल में एक दो बार ही मिलती है। और दूसरा, मैं पूरी दुनिया को अपना डांस का टैलेंट दिखा रहा था ताकि टीवी के किसी भी रियलिटी शो में मैं अपना करियर बना सकूँ। टक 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 टक।
आपने कहा कि हरभजन ने आपको प्रीति के कारण थप्पड़ मारा, ये बात कुछ समझ नहीं आई।
एक्चुअली वो हमारी स्ट्रेटजी थी। मैंने ये नोट किया कि प्रीति सारे प्लेयर को हक कर रही है, गले लगा रही है, सिर्फ मुझे छोड़ के। भज्जी का थप्पड़ खाने के बाद मैं जोर जोर से रोने लगा। प्रीति भागते भागते आई, उसने मुझे गले लगा लिया। दो घंटे तक मैं उसके गले लगा रहा। अब मैं सोच रहा हूं कि शेनवान से भी एक थप्पड़ खा लूं।
आ, वो क्यों?
शिल्पा भागती भागती आएगी, मुझे गले लगाएगी।
आ, सर हमने सुना है मिस्टर मुकेश आपको खरीदना चाहते थे, मगर आप तो बहुत ही कॉस्टली बॉलर हैं।
कॉस्टली नहीं हूं मैं, महंगा बहुत हूं। पूरी दुनिया जानती है कि मैं एक एक ओवर में 25-25, 30-30 रन तो यूं ही दे देता हूं। मैं डांस करूं यार।
आज हमारे साथ हैं हवलदार पांडुरंग जाधव। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
तो जाधव जी ये बताइए कि आप पुलिस में कैसे भर्ती हुए?
क्या बोलने का मैडम, किसका तो बद्दुआ मेरे ऊपर है। कोई तो मेरे को पुलिस खाते में धक्का मारा है। एक दिन क्या हो गया, मेरा बाप दो पैक मार के आया। पहले उसने मेरे को दो माँ का गाली दिया, बाद में क्या बोलता है, तेरे ऊपर पढ़ाई में मेरा तीन लाख रुपया खर्चा हुआ है, मेरे को तीन लाख रुपया कैसा भी वापस मांगता है, वो भी एक बरस में। मैं सोचा मैं क्या करेगा, किधर जॉब करेगा, इतना इनकम किधर होएगा, बस पुलिस में भर्ती हो गया।
हाँ? <laughs> आ, पुलिस में भर्ती होके आपने समाज को नया क्या दिया?
अरे बहुत दिया समाज को। फिर मैं बरस कैंसिल किया, साल कैंसिल किया, महीना कैंसिल किया, दिन कैंसिल किया, फक्त चालू किया हफ्ता।
<laughs> अपराधियों को पकड़ने के लिए कुत्तों की सर्विस शुरू की गई थी, वो बंद क्यों हो गई? क्या हुआ था?
ये कुत्ते लोग का बहुत तकलीफ है। अरे बाबा, मुंबई में किधर डाका पड़ता है, चोरी होती है, मर्डर होता है, तो मैं कुत्ता लेके जाता था कि सूंघने का, अपराधी को पकड़ के बताने का। वो ऐसा सूंघते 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 आता था पुलिस स्टेशन, हम लोग को ही सूंघता था।
<laughs> अब पुलिस सर्विस में आने के बाद कोई एक ऐसी घटना जो आपको यादगार हो?
एक बार मैं घर में सोया था, तो इसे एक आंख ऐसा खोल के देखा तो मेरा औरत मेरा पॉकेट से पैसा निकालती थी। मैं ताबड़तोड़ उसको पकड़ लिया, मैं चल पुलिस स्टेशन, चोरी करती क्या?
उसने मेरे पॉकेट से पचास रुपए निकाल के मेरे को दिया। और क्या बोलती है, बात आगे काय को बढ़ाता है, इधरिच मांडोली कर।
तो क्या आपने वो पचास रुपए ले लिए?
फिर मैं छोड़ेगा क्या, पूरा सौ रुपया लिया।